हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये BPSC PREVIOUS YEAR QUESTION का एनालिसिस सीरीज है। हम लोग उन्नीस सौ बानवे से अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को DISCUSS करेंगे, सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट DISCUSS करेंगे। सबसे पहले हम लोग हिस्ट्री को DISCUSS करें। हिस्ट्री में प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास को हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है, यानी वहां से पूछे गए प्रश्नों को, प्राचीन इतिहास से रिलेटेड जितने भी प्रश्न पूछे गए थे, मध्यकालीन इतिहास से रिलेटेड जितने भी प्रश्न पूछे गए थे, उन सभी प्रश्नों को अच्छे से हम लोगों ने DISCUSS किया है। इसके बाद हम लोग आधुनिक भारत का जो इतिहास है, इनसे पूछे गए जो प्रश्न होंगे सभी को DISCUSS करेंगे। मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ भी अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पे इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट किया गया है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ? पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ? इसका सही जवाब हो जाएगा अल्मीडा। भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय के रूप में फ्रांसिस्को डी अल्मीडा का आगमन हुआ। 1505 ईस्वी में यह भारत पहुंचा। 1509 में अल्मीडा ने टर्की, गुजरात और मिस्र की संयुक्त सेना को पराजित करके दीव पर अधिकार कर लिया। दीव पर कब्जा के बाद पुर्तगाली हिंद महासागर में सबसे अधिक शक्तिशाली हो गए। उसने अंजदीव में किला बनवाया और पुर्तगालियों के हित में कोचीन की राजगद्दी के उत्तराधिकार की समस्या का समाधान किया। सेकंड प्रश्न है, बंगाल के खाड़ी में समुद्री डकैती के लिए हुगली का उपयोग कौन करता था? बंगाल के खाड़ी में समुद्री डकैती के लिए हुगली का उपयोग कौन करता था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा पुर्तगाली। पुर्तगालियों के द्वारा हुगली को बंगाल के खाड़ी में समुद्री डकैती के लिए अड्डे के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। थर्ड नंबर है, निम्नलिखित अंग्रेजों में से किसे जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया? निम्नलिखित अंग्रेजों में से किसे जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था? तो हॉकिंस को। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए, ये जो सीरीज है ये बीपीएससी के अलावा किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण, बीपीएससी के लिए तो है ही, इसके साथ साथ ये बीपीएससी के बावजूद अगर बात करें तो ये किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज है। इसको दो से तीन बार आप जो है रिवीजन कर लीजिएगा। ठीक है, तो देखिए जो खान की उपाधि जहांगीर के द्वारा दी गई थी, किसको दी गई थी? हॉकिंस को। हॉकिंस ईस्ट इंडिया कंपनी का एक कर्मचारी तथा व्यापारी था और वह बाद, बादशाह जहांगीर के नाम इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम का पत्र लेकर 1608 में सूरत पहुंचा था। अप्रैल 1608 में वह आगरा में मुगल सम्राट जहांगीर से भेंट की। जहांगीर ने हॉकिंस को 400 का मनसब और फिरंगी खां या इंग्लिश खान की उपाधि से सम्मानित किया। प्रश्न संख्या फोर है, भारत में 1612 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहां पर स्थापित की थी? याद रखिएगा 1612 में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री जो है कहां पर स्थापित की? तो सूरत में।
कैप्टन विलियम हॉकिंस सूरत से मुगल दरबार पहुंचा था 1608 में, किंतु सूरत में फैक्ट्री की स्थापना में या फैक्ट्री को स्थापित करने की अनुमति पाने में यह सफल नहीं हो सका। 1611 में पुर्तगालियों के विरोध के बावजूद कैप्टन मिडल्टन सूरत के समीप स्वाली पहुंचा और मुगल गवर्नर से वहां व्यापार करने की अनुमति पाने में सफल हो गया। कैप्टन बेस्ट के द्वारा सूरत के बंदरगाह के विजय ने पुर्तगाली एकाधिकार की निरंतरता को भंग कर दिया। इसके बाद जहांगीर के शाही फरमान से अंग्रेजों ने सूरत में अस्थायी रूप से एक फैक्ट्री जो है स्थापित की और यहां से अंग्रेजों ने अपने व्यापार को देश के दूसरे भागों में फैलाना शुरू कर दिया। शीघ्र ही अहमदाबाद, बुरहानपुर, अजमेर और आगरा में सहयोगी फैक्ट्रियां भी स्थापित कर ली। प्रश्न संख्या फाइव है, किस मुगल शासक के समय में सर थॉमस रो भारत आया था? किस मुगल शासक के समय में सर थॉमस रो भारत आया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा जहांगीर के शासनकाल में। जहांगीर के समय में सर थॉमस रो भारत आया था। सर थॉमस रो ब्रिटेन के राजा जेम्स प्रथम के दूत के रूप में यह सितंबर 1615 में सूरत पहुंचा था। जनवरी 1616 में वह अजमेर में मुगल शासक जहांगीर के दरबार में उपस्थित हुआ। इसके बाद प्रश्न संख्या सिक्स है, डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? बताइए, डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा 1632 में। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। पटना डिस्ट्रिक्ट गजेटियर इतिहास के किसी मानक पुस्तक या अन्यत्र 1632 में पटना में डच फैक्ट्री की स्थापना का कोई प्रमाण हमें नहीं प्राप्त हो सका है, किंतु बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा निरंतर यह प्रश्न पूछा जाता है और इसका उत्तर याद रखिएगा, इसका उत्तर 1632 ईस्वी, सोलह सौ बत्तीस ईस्वी मानता है। कुछ अप्रमाणित स्रोतों में यह ज्ञात होता है कि सर्वप्रथम डचों ने पटना कॉलेज के उत्तरी इमारत में 1632 में डच फैक्ट्री की स्थापना की थी। इसी रुचि, इस इनकी जो रुचि थी सूती वस्त्र, चीनी, सोरा, अफीम आदि से संबंधित व्यापारों में थी। सेवन नंबर है, निम्नलिखित में से प्रथम कर्नाटक युद्ध का कौन सा तत्कालिक कारण था? कर्नाटक युद्ध का तत्कालिक जो कारण था वो क्या था? तो अंग्रेजों के द्वारा फ्रांसीसी जहाज का अधिग्रहण करना। कर्नाटक का प्रथम युद्ध जो है ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार, मतलब कि जो प्रथम युद्ध है कर्नाटक का कब हुआ था? 1746 से 48 के बीच। और ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्ध को, मतलब कि ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार युद्ध जो 1740 में आरंभ हुआ था, इसका विस्तार मात्र था। गृह सरकारों के आज्ञा के विरुद्ध ही दोनों दलों में 1746 में युद्ध प्रारंभ हो गया। दोनों दल मतलब अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच। अंग्रेज कैप्टन बर्नेट के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना के द्वारा कुछ फ्रांसीसी जहाजों पर अधिकार कर लेना युद्ध का तात्कालिक कारण था। प्रथम कर्नाटक युद्ध के समय ही कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन ने महफूज खां के नेतृत्व में 10,000 भारतीय सेना को फ्रांसीसियों पर आक्रमण करने के लिए भेज दिया। कैप्टन पैराडाइज के नेतृत्व में फ्रांसीसी सेना ने अदयार नदी पर स्थित सेंट थोमे नामक स्थान पर नवाब को पराजित किया। यूरोप में युद्ध बंद होते ही कर्नाटक का प्रथम युद्ध समाप्त हो गया और एक लाख सैपल की संधि से ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध समाप्त हो गया। कब हुआ था यह संधि? 1748 में। तो याद रखिएगा, मद्रास अंग्रेजों को पुनः जो है प्राप्त हो गया। कर्नाटक का प्रथम युद्ध सेंट थोमे के युद्ध के लिए स्मरणीय है। प्रश्न संख्या एट है 1760 का प्रसिद्ध वांडीवास का जो युद्ध है अंग्रेजों के द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया? वांडीवास का युद्ध अंग्रेजों के द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया था? तो इसका सही जवाब क्या होगा बताइए? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, फ्रांसीसियों के खिलाफ। देखिए, अगर बात करें तो 18वीं शताब्दी में भारत में लड़े गए प्रश्नगत युद्धों का जो सही कालानुक्रम है वो इस प्रकार है। अंबर युद्ध अगस्त सत्रह सौ उनचास में, मुजफ्फर जंग, चंदा साहब और फ्रांसीसियों की संयुक्त सेनाओं ने वेलूर के समीप अंबर या अंबुर नामक स्थान पर कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन को पराजित कर कर उसकी हत्या कर दी गई। मुजफ्फर जंग दक्कन का सूबेदार बन गया और इस उपलक्ष्य में उसने अपने हितकारी डुप्ले को कृष्णा नदी के दक्षिणी भाग के मुगल प्रदेशों का गवर्नर नियुक्त कर दिया। उत्तरी सरकार के कुछ जिले भी फ्रांसीसियों को दे दिए गए। इसके अतिरिक्त मुजफ्फर जंग की प्रार्थना पर एक फ्रेंच सेना की टुकड़ी बुसी के नेतृत्व में हैदराबाद में तैनात कर दी गई। प्लासी का युद्ध जून सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। अंग्रेजों और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच, याद रखिएगा ये जो प्लासी का युद्ध है ये अंग्रेज और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुआ, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें तो युद्ध के परिणाम स्वरूप अंग्रेजों का पूरे बंगाल पर जो है नियंत्रण मतलब कि स्थापित हो गया। क्लाइव ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया। नवाब बनने के बाद मीर जाफर ने अंग्रेजों को उनकी सेवाओं के लिए 24 परगने की जमींदारी से पुरस्कृत किया और क्लाइव को दो लाख चौंतीस हजार पाउंड की निजी भेंट दी। वांडीवास का जो युद्ध है ये जनवरी 1760 में हुआ था। अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था। युद्ध में फ्रांसीसी पराजित हो गए थे। अंग्रेजी सेना का नेतृत्व सर आयर कुट ने, जबकि फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व काउंट डी लाली ने किया था। बक्सर का युद्ध अक्टूबर सत्रह में हुआ था। मीर कासिम और अवध के नवाब शुजाउद्दौला मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना और अंग्रेजों के बीच हुआ। युद्ध में अंग्रेज विजयी रहे, जीत गए। इस युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया था। बक्सर के युद्ध ने प्लासी के निर्णयों पर मुहर लगा दी, याद रखिएगा। प्रश्न संख्या नाइन है, निम्नलिखित में से किस अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगाली को स्वाली के स्थान पर जो है हराया था? पुर्तगालियों को स्वाली के स्थान पर किस अंग्रेज अधिकारियों ने, मतलब किस अंग्रेज अधिकारी ने हराया था? तो इसका सही जवाब है थॉमस बेस्ट ने।
1611 में पुर्तगालियों के विरोध के बावजूद कैप्टन मिडल्टन सूरत के समीप स्वाली पहुंचा और मुगल गवर्नर से यहां व्यापार करने की अनुमति लेने में सफल हो गया। कैप्टन बेस्ट के द्वारा सूरत के बंदरगाह के विजय ने पुर्तगाल, पुर्तगाली एकाधिकार की निरंतर, निरंतरता को भंग कर दिया। सूरत में अस्थायी रूप से एक फैक्ट्री स्थापित कर दी और यहां से अंग्रेजों ने अपने व्यापार को देश के दूसरे भागों में फैलाया और शीघ्र ही अहमदाबाद, बुरहानपुर, अजमेर और आगरा में सहयोगी फैक्ट्रियां स्थापित की। प्रश्न संख्या 10 है, उस क्षेत्र की पहचान करें जहां से यूरोपवासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। उस क्षेत्र की पहचान करें जहां से यूरोपवासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा बिहार। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। यूरोपवासियों को सर्वोत्तम सोरा, अच्छे गुण वाला सोरा और अफीम बिहार से ही प्राप्त होता था। 11 नंबर है, अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? इसका सही जवाब हो जाएगा बताइए बिहार। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 12 नंबर है, इलाहाबाद के संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किससे बनाया था? बताइए। इलाहाबाद के संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किससे बनाया था? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा उपदीवान किससे बनाया? तो मोहम्मद रजा खान को। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए इसके बारे में अगर बात करें तो इलाहाबाद की दूसरी संधि अगस्त 1765 के अनुसार अगर बात करें तो भगौड़े सम्राट शाह आलम को अंग्रेजी संरक्षण में ले लिया गया, ठीक है, और उसे इलाहाबाद में रखा गया। शाह आलम ने अपने 12 अगस्त के फरमान के द्वारा कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी जो है अस्थायी रूप से दे दी, जिसके बदले में कंपनी सम्राट को 26 लाख रुपया देगी। इसके बदले में कंपनी सम्राट को कितने लाख रुपए? 26 लाख रुपए। निजामत के व्यय के लिए तिरपन लाख रुपए देगी। और इस समय कंपनी सीधे कर संग्रह करने का भार न तो लेना चाहती थी और न ही उसके पास ऐसी क्षमता थी। कंपनी ने दीवानी कार्य के लिए दो उपदीवान, मुर्शिदाबाद यानी बंगाल के लिए मोहम्मद रजा खान और बिहार के लिए राजा सिताब राय की नियुक्ति की। मोहम्मद रजा खान उप, उप, याद उपनाजिम के रूप में भी कार्य करते थे और इस प्रकार समस्त दीवानी तथा निजामत का कार्य भारतीयों के द्वारा ही चलता था, यद्यपि उत्तरदायित्व कंपनी का था। तो ये जो कार्य था दीवानी, निजामत, ये सभी कार्य भारतीय मतलब कि भारतीयों के द्वारा मतलब कि चलता था, लेकिन जो दायित्व था, जो उत्तरदायित्व था, जिनकी, जिनके हाथों में इस सब की बागडोर थी, वो कंपनी के हाथों में थी। तेरह नंबर है मुगल, याद रखें मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्रदान की। सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी कब प्रदान की?
बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को। इलाहाबाद की दूसरी संधि के अनुसार अगर बात करें तो दूसरी संधि अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में हुआ था। शाह आलम को अंग्रेजी संरक्षण में ले लिया गया था, उसे इलाहाबाद में रखा गया। इलाहाबाद तथा कड़ा के जो क्षेत्र थे नवाब ने छोड़ दिए थे, शाह आलम को मिले ये छोड़े गए क्षेत्र शाह आलम को दे दिए गए। बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ के अपने फरमान के द्वारा मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय ने कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी जो अस्थायी रूप से दे दी, जिसके बदले कंपनी के द्वारा सम्राट को छब्बीस लाख रुपए दिए जाना था और निजामत व्यय के लिए कंपनी को तिरपन लाख रुपए देना था। इस समय Robert Clive East India Company का बंगाल का गवर्नर था। शाह आलम द्वितीय का संपूर्ण जीवन आपदाओं से ग्रस्त रहा, विपदाओं से ग्रस्त रहा, समस्याओं से ग्रसित रहा। उसे सत्रह सौ अट्ठासी में अंधा कर दिया गया। शाह आलम द्वितीय के समय में अठारह सौ तीन में दिल्ली पर अंग्रेजों का जो है अधिकार हो गया। कब? अठारह सौ तीन में। शाह आलम द्वितीय और उसके दो उत्तराधिकारी जो है अकबर द्वितीय और बहादुर शाह द्वितीय ईस्ट इंडिया कंपनी के पेंशन भोगी मात्र बनकर रह गए। तो इनको सिर्फ पेंशन दिया जाता था। चौदह नंबर है, मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के बारे में कहा जाता था कि उसके साम्राज्य, उसके साम्राज्य की जो सीमा थी वो कहां से कहां तक थी। मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के बारे में कहा जाता था कि उसके साम्राज्य की जो सीमा थी वो कहां से कहां तक थी। इसके संदर्भ में अगर बात करें तो देखिए इसका जो मतलब कि सही उत्तर होना चाहिए वो संदिग्ध है, डाउट है, तो इस डाउट को क्लियर करने की कोशिश करते हैं। बहादुर शाह जफर के बारे में नहीं बल्कि मुगल शाह आलम द्वितीय के बारे में फारसी भाषा में यह कहावत प्रसिद्ध था। तो किसके संदर्भ में? बहादुर शाह जफर के बारे में यह कथन नहीं कहा गया था, बल्कि शाह मुगल शाह जो मुगल शासक था, मुगल शासक शाह आलम द्वितीय, इसके बारे में यह कथन था। और यह कहावत जो था प्रसिद्ध था कि सल्तनत ए शाह आलम अज दिल्ली ता पालम, यानी शाह आलम के काल में मुगल साम्राज्य सिकुड़ते सिमटते दिल्ली के लाल किले से पालम गांव तक रह गया था। बिहार लोक सेवा आयोग ने इस प्रश्न को क्या कर दिया, निरस, निरसित कर दिया है। इसके बाद पंद्रह, अच्छा निरसित करने का कारण था कि इसका जो क्वेश्चन था वो सही नहीं था। पंद्रह नंबर है, रणजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा किससे प्राप्त किया था? रणजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा किससे प्राप्त किया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा शाह सुजा से। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। पंजाब, देखिए पंजाब अहमद शाह अब्दाली के साम्राज्य का भाग था। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में उसकी मृत्यु के बाद मुल्तान, कश्मीर इत्यादि कुछ छोटे-छोटे भागों को छोड़कर शेष पर सिख मिसलों का अधिकार हो गया, सिख लोगों का। देखिए उधर अफगानों के आंतरिक झगड़ों के कारण रणजीत सिंह जो है अपनी स्थिति को सुदृढ़ करने का जो है अवसर पा लिया, अवसर इसको मिल गया अपनी स्थिति को अच्छे करने का। अठारह सौ ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली का पौत्र शाह सुजा काबुल के गद्दी पर बैठा और उसके भाई शाह महमूद ने शक्तिशाली बरक, याद रखिए बरक जई सरदारों फतेह खां दोस्त मोहम्मद की सहायता से उसने जो है 1809 ईस्वी में विस्थापित कर दिया और स्वयं कश्मीर और पेशावर पर अधिकार कर लिया। इसी अवसर पर शाह शुजा ने काबुल का राज प्राप्त करने के लिए रणजीत सिंह से सहायता मांगी और उन्हें कोह ए नूर यानी कोहिनूर हीरा भेंट किया। सोलह नंबर है, टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहां पर बनाई? टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहां पर बनाई? इसका सही जवाब हो जाएगा श्रीरंगपट्टनम में, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाया। यहाँ जैकोबियन क्लब की उसने स्थापना की और उसका ये सदस्य बना। साथ ही उसने अपनी राजधानी में फ्रांस और मैसूर के मैत्री का प्रतीक स्वतंत्रता का वृक्षारोपण किया। यानी इसने जैकोबियन क्लब की भी स्थापना की और फ्रांस तथा मैसूर के मैत्री के प्रतीक के रूप में स्वतंत्रता का वृक्ष जो है रोपा। टीपू सुल्तान ने अपने समकालीन विदेशी राज्यों से मैत्री संबंध बनाने और अंग्रेजों के विरुद्ध उनकी सहायता प्राप्त करने के लिए अरब, कस्तुनतुनिया या आधुनिक इस्तांबुल, काबुल और मॉरिशस में अपने दूत मंडल भेजे। ठीक है, इनसे सहायता लेने के लिए। सत्रह नंबर है, अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की थी? अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की थी? तो टीपू सुल्तान के साथ की थी। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था? 1790 से बानवे के बीच। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, देखिए प्रश्न कभी कभार या बहुत बार पूछा गया, ज्यादातर यूपीएससी में पूछा जाता है कि तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था, यानी मिलान करने के लिए। तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, इस तरह से दे दिया जाएगा। प्रथम कर्नाटक, द्वितीय कर्नाटक, तृतीय कर्नाटक युद्ध दे दिया जाएगा। दूसरे तरफ उससे संबंधित उसका डेट दे दिया जाएगा, पीरियड दे दिया जाएगा और मिलान करने को पूछा जाएगा। तो आपको रट जाना है, याद रखना है। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1790 से बानवे के बीच हुआ था। इसका अवसान श्रीरंगपट्टनम के संधि के द्वारा हुआ। कब? सत्रह सौ बानवे में। इसकी समाप्ति श्रीरंगपट्टनम के संधि से होता है। इस संधि में अंग्रेजों की ओर से कर्नवालिस और मैसूर से टीपू सुल्तान शामिल थे। इसके अनुसार टीपू को अपने देश का लगभग एक बटा दो भाग अंग्रेजों को तथा उनके साथियों को देना पड़ा। साथ ही युद्ध के हर्जाने के रूप में अगर बात करें तो इन्हें काफी जो है नुकसान का सामना करना पड़ा। काफी हर्जाने के रूप में जो है इन्हें रुपया देना पड़ा, करोड़ों रुपए अंग्रेजों को देने पड़े। श्रीरंगपट्टनम की संधि में यह शामिल था कि जब तक टीपू तीन करोड़ रुपए नहीं देंगे तब तक उसके दो पुत्र अंग्रेजों के कब्जे में रहेंगे। कर्नवालिस ने इसी संधि के बाद यह टिप्पणी की थी कि हमने अपने शत्रु को प्रभावशाली ढंग से पंगु बना दिया है तथा साथियों को भी शक्तिशाली नहीं बनने दिया। प्रश्न संख्या अठारह है, ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, बताइए, ठगों का उन्मूलन कैप्टन एस्लीमैन के नेतृत्व में हुआ था, कैप्टन एस्लीमैन, बी ऑप्शन।
ठगों में हिंदू और मुसलमान दोनों धर्म के अनुयायी सम्मिलित थे, परंतु वास्तव में ये लोग काली, दुर्गा और भवानी की पूजा करते थे। तो मुसलमान और हिंदू, ठगों में हिंदू और मुसलमान दोनों धर्म के अनुयायी सम्मिलित थे, लेकिन वास्तव में ये लोग काली, दुर्गा और भवानी की पूजा करते थे। प्राय अपने शिकार, ये लोग क्या करते थे, अपने शिकार का सिर काटकर देवी के चरणों में बलि के रूप में चढ़ाते थे। उन्हें विश्वास था कि उनका यह धंधा विधि का विधान है तथा उनके शरीर के मृत्यु उनके भाग में उसी प्रकार लिखी होती थी। सती प्रथा के प्रश्न पर जो कुछ मतभेद था, किंतु ठगी के विषय में समस्त जनता ने सरकार का समर्थन किया। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने कैप्टन एस्लीमैन को ठगों के विरुद्ध कार्यवाही करने के लिए जो है नियुक्त किया। उसने लगभग 1500 ठगों को बंदी बना लिया। अनेक ठगों को फांसी दे दी गई, शेष को आजीवन निर्वासित कर दिया गया और अठारह के पश्चात संगठित रूप से ठगों को पूरी तरह से क्या कर दिया गया, सफाया कर दिया गया। 19 नंबर है, बंगाल में द्विशासन प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई? बंगाल में द्विशासन प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई? तो रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा, सी ऑप्शन। ठीक है, द्वैत शासन की शुरुआत बंगाल में क्लाइव के समय में सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी। तो द्वैत शासन की शुरुआत कहां पर, किसके द्वारा? तो बंगाल में क्लाइव के समय में सत्रह सौ पैंसठ में। वारेन हेस्टिंग्स के कार्यकाल में सत्रह सौ बहत्तर में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने दोहरी शासन प्रणाली को समाप्त करने का निर्णय लिया। कलकत्ता परिषद और उसके प्रधान को आज्ञा दी कि वे स्वयं दीवान बने और बंगाल, बिहार, उड़ीसा के प्रबंध को अपने हाथों में ले लें। वारेन हेस्टिंग्स ने दोनों उप दीवान मोहम्मद रजा खां और राय सिताब राय को जो है पदच्युत कर दिया, उनको पद से हटा दिया गया। बीस नंबर है, द्वैत शासन का जनक किसे माना जाता है? द्वैत शासन का जनक किसे माना जाता है? तो याद रखिए सर लियोन, लियोनिल कार्टिस को। तो द्वैत शासन का जनक किसे माना जाता है? सर लियोनिल कार्टिस को। इसके बारे में अगर बात करें तो देखिए सर लियोनिल कार्टिस को द्वैत शासन का जनक माना जाता है। इसमें दीवानी और विजारत की जिम्मेदारी जो है अलग अलग कर दी गई थी, कानून व्यवस्था जिसे कहते हैं। इक्कीस नंबर है, भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी? भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न कई बार भी पूछे गए हैं। इसका सही जवाब हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी के समय में। तो लॉर्ड लॉर्ड डलहौजी के समय में भारत में प्रथम रेलवे लाइन का जो है आ, मतलब कि आ, कह सकते हैं कि विस्तार हुआ। भारत में रेल निर्माण के दिशा में प्रथम प्रयास ब्रिटिश गवर्नर लॉर्ड डलहौजी के द्वारा किया गया था। प्रथम रेलवे लाइन अठारह सौ तिरपन ईस्वी में बंबई से ठाणे के बीच डलहौजी के समय में बिछाई गई थी। तो प्रश्न कई बार पूछा गया कि प्रथम रेलवे लाइन कब या कहां से कहां तक जो है बिछाई गई थी? तो कब का मतलब है अठारह सौ तिरपन, कहां से कहां तक? तो बंबई से ठाणे के बीच, याद रखिएगा। दूसरी रेलवे लाइन अठारह सौ चौवन में कलकत्ता से रानीगंज के बीच बिछाई गई। बाईस नंबर है, मुंगेर का बरहिया ताल विरोध का उद्देश्य क्या था? मुंगेर का बरहिया ताल विरोध का उद्देश्य क्या था? तो आपको बताना है, कमेंट कीजिए इसका सही जवाब क्या होगा। चलिए ऑप्शन देख लीजिए, चार ऑप्शन है। मुंगेर का बरहिया ताल विरोध का उद्देश्य क्या था? तो बकास्त भूमि की वापसी की मांग, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए अगर बात करें तो मुंगेर के बरहिया ताल विरोध का उद्देश्य बकास्त भूमि की वापसी की मांग था। यह आंदोलन 1936-38 में कार्यानंद शर्मा के नेतृत्व में चलाया गया था। कार्यानंद कब से कब? 1936-38 के बीच में। तेईस नंबर है, अठारह में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? अठारह में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, याद रखिएगा। अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। लॉर्ड कैनिंग भारत में कंपनी के द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल और ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का पहला वायसराय था, याद रखिएगा। तो लॉर्ड कैनिंग अंतिम गवर्नर जनरल, ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का पहला वायसराय दोनों था। तो अंतिम गवर्नर जनरल और भारत का पहला वायसराय। 24 है, अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई थी? तो बताइए, अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूस से चलने वाला जो एनफील्ड राइफल था ये कब शामिल हुआ था? एनफील्ड राइफल को कब शामिल किया गया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दिसंबर 1856 को। कब? दिसंबर 1856। इसके बारे में अगर बात करें तो दिसंबर 1856 में सरकार ने पुराने लोहे वाली बंदूक ब्राउन बेस के स्थान पर नवीन एनफील्ड राइफल के प्रयोग का निश्चय किया। इन राइफलों में दमदम, अंबाला और सियालकोट में बने चर्बी युक्त कारतूसों का जो है प्रयोग किया जाना था, जिसमें गाय और सुअर की चर्बी लगी होती थी। ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद अगर बात करें तो देखिए, इस नई राइफल के, इस नई राइफल में कारतूस के ऊपर जो कारतूस था, कारतूस के ऊपर भाग को मुंह से काटना पड़ता था। जनवरी अठारह में क्या हुआ कि बंगाल सेवा, बंगाल सेवा में यह अफवाह फैल गया कि चर्बी वाले कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी है। सैनिक अधिकारियों ने इस अफवाह की जांच किए बिना तुरंत इसका जो है खंडन कर दिया और किंतु सैनिकों को विश्वास हो गया कि चर्बी वाले कारतूसों का जो प्रयोग है उनके धर्म को भ्रष्ट करने का एक निश्चित प्रयत्न है और यही कारतूस अठारह के विद्रोह का तत्कालिक कारण बना। पच्चीस नंबर है, अठारह के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार यह प्रश्न पूछा गया है। तो बताइए अठारह के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया? और यह प्रश्न हर बार पूछा गया है, तो ध्यान में रखिएगा। इसका सही जवाब हो जाएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, वीर कुंवर सिंह, यानी बी ऑप्शन।
अठारह में जगदीशपुर में विद्रोह की अगुवाई करने वाले कुंवर सिंह बिहार के आरा जिले से संबंधित थे। जब उन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का झंडा बुलंद किया, ऊपर किया, तो प्रकृति ने उन्हें अदम्य शौर्य, वीरता और सेना नायक के आदर्श गुणों से जो है मंडित किया था। इसी कारण उन्होंने सही रूप में जो है विद्रोह के दौरान बिहार का सिंह माना जाता था। उन्होंने शाहाबाद जिले में अंग्रेजों की सत्ता का तख्ता पलट किया और अपनी सरकार स्थापित की। वह कानपुर पर जो है कानपुर पर संयुक्त आक्रमण के लिए नाना साहब की मदद के लिए कालपी की ओर आगे बढ़े। वह विद्रोह की मसाल को जो है रोहतास, मिर्जापुर, रीवा, बांदा और लखनऊ तक ले गए, जहां उनका अत्यंत सम्मानपूर्वक स्वागत किया गया और अपनी अंतिम सफलता के रूप में उन्होंने अपने गृहनगर जगदीशपुर के निकट अंग्रेजों को बुरी तरह से पराजित किया और इसी युद्ध के दौरान कुंवर सिंह बुरी तरह घायल हो गए और 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को उनकी मृत्यु हो गई। उनके मृत्यु के बाद उनके भाई अमर सिंह ने दिसंबर अठारह सौ अट्ठावन तक अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष जारी रखा। छब्बीस नंबर है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो आपको मालूम है, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, वीर कुंवर सिंह। सत्ताईस नंबर है, जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया? सेम क्वेश्चन सेम जवाब, कुंवर सिंह, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। प्रश्न संख्या अट्ठाईस है, कुंवर सिंह राजा थे कहाँ के? वीर कुंवर सिंह बिहार के शाहाबाद जिले के जगदीशपुर ग्राम में सत्रह सौ बिरासी में जन्मे कुंवर सिंह ने जगदीशपुर की जमींदारी संभाली थी। जगदीशपुर से उन्होंने ही अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया और 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को इनकी मृत्यु हो गई। अठारह सौ अट्ठावन के विद्रोह के समय इनके अदम्य साहस, वीरता और कुशल सेना नायकत्व के कारण इन्हें बिहार का सिंह कहा गया है। बिहार का सिंह याद रखिएगा, शेर, यानी ऑप्शन सी जगदीशपुर के ये राजा थे। उनतीस नंबर है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के एक नेता कुंवर सिंह किस स्थान से संबंधित थे? तो कुंवर सिंह का जो संबंध था किस स्थान से था? तो आपको मालूम है जगदीशपुर से, बी ऑप्शन। कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किस जगह शामिल हुए? कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ, याद रखिएगा, कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ बताइए कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किस जगह से शामिल हुए, किस स्थान से शामिल हुए? तो आरा से। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, आरा। देखिए 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को दानापुर में सैनिकों की तीन रेजिमेंटों ने विद्रोह कर दिया था। दानापुर जो सैनिक छावनी था, यहाँ पे तीन रेजिमेंटों ने विद्रोह कर दिया। 26 जुलाई को ये सैनिक आगरा पहुंचे। यहाँ कुंवर सिंह के नेतृत्व जो है, इन्होंने इन सैनिकों ने कुंवर सिंह का नेतृत्व को स्वीकार किया और इस प्रश्न का जो उत्तर है बिहार लोक सेवा आयोग ने पटना माना है, जबकि सही उत्तर आरा होना चाहिए। तो पटना गलत है, आरा सही उत्तर होगा।
और थर्टी वन है, इनमें से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग इनमें से किसने लिया था? तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ई। ठीक है, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक, तो उपयुक्त में से एक से अधिक। ईस्ट इंडिया कंपनी के राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक तथा धार्मिक कारणों के फलस्वरूप अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह प्रारंभ हुआ। लखनऊ में इस विद्रोह का प्रारंभ जून अठारह सौ सत्तावन में हुआ। यहाँ पर इस विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया था। तो लखनऊ से इस विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? बेगम हजरत महल ने। कानपुर में इस विद्रोह का नेतृत्व नाना साहब के द्वारा तथा फैजाबाद में अगर बात करें तो याद रखिएगा फैजाबाद में इस विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मौलवी अहमद अब्दुल्ला ने, और जबकि बहादुर शाह जफर की पत्नी बेगम जीनत महल ने अप्रत्यक्ष रूप से इस विद्रोह में भाग लिया था। इस प्रकार मतलब कि सबसे उचित जो विकल्प होगा वो ई होगा, तो आप याद रखिएगा। थर्टी टू है, पटना के अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के नेता कौन थे? पटना के अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के जो नेता थे इनका नाम था राजपूत कुंवर सिंह, बी ऑप्शन। बिहार, देखिए पटना यानी बिहार के पटना में जगदीशपुर के जमींदार कुंवर सिंह ने विद्रोह का नेतृत्व किया। उनकी जमींदारी कंपनी के नीतियों के कारण छीन ली गई। उन्होंने भी अपने रोष की अभिव्यक्ति विद्रोह में कर दी। तैतीस नंबर है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में पंद्रह जुलाई अठारह सौ सत्तावन से बीस जनवरी अठारह सौ अंठावन तक केंद्र था। बिहार में पंद्रह जुलाई अठारह सौ सत्तावन से बीस जनवरी अठारह सौ अंठावन तक जो केंद्र था विद्रोह का बिहार में, वो कहां पर था आपको बताना है। तो सही जवाब है जगदीशपुर में, डी ऑप्शन। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का केंद्र जगदीशपुर था, याद रखिएगा, जहां जमींदार कुंवर सिंह ने नेतृत्व को संभाला और शाहाबाद जिले में अंग्रेजों की सत्ता का तख्ता पलट करके अपनी सरकार को स्थापित की। बिहार के विद्रोह को पटना डिवीजन के कमिश्नर विलियम टेलर और बंगाल गोलंदाज फौज के मेजर विसेंट आयर के द्वारा दबा दिया गया था। चौंतीस नंबर है, जगदीशपुर के राजा कौन थे? जगदीशपुर के राजा थे बाबू बीर कुंवर सिंह। देखिए कुंवर सिंह बिहार में आगर, आरा जिले के जगदीशपुर ग्राम के जमींदार थे, जिन्होंने वृद्धावस्था में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत का बिगुल बजाया और विद्रोह के दौरान उन्हें बिहार का सिंह कहा गया। कुंवर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किस प्रांत से किया? कुंवर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किस प्रांत से किया, किस जगह से किया? तो आपको मालूम है बिहार से।
सी ऑप्शन। बिहार में अठारह के विद्रोह का नेतृत्व आरा की विशाल रियासत के वृद्ध राजपूत जमींदार कुंवर सिंह ने किया था, जो शीघ्र ही पटना के समीप दानापुर, छोटा नागपुर, रांची, पलामू आदि सहित बिहार के कई भागों में फैल गया। कुंवर सिंह ने लंबे समय तक बहादुरी और उत्साहपूर्वक अंग्रेजों से संघर्ष किया। दस माह तक लंबी जो है सफल लड़ाइयों के बाद युद्ध में प्राप्त घावों के कारण उनकी जो आ, कह सकते हैं कि जो शहीदी हुई 26 अप्रैल अठारह को, याद रखिएगा। छत्तीस नंबर है, अठारह के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया? अठारह के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया? तो कुंवर सिंह ने। सैंतीस नंबर है, बिहार में अठारह के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? बिहार में अठारह के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो कुंवर सिंह ने किया था। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे प्रश्न पूछे गए, हर बार पूछे गए, हर एग्जामों में एक प्रश्न पूछा गया है इनसे रिलेटेड। निम्नलिखित में से कौन अठारह के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? बताइए, निम्नलिखित में से कौन अठारह के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, मौलवी अहमद अब्दुल्ला शाह, यानी ऑप्शन ए, मौलवी अहमद अब्दुल्ला शाह ने फैजाबाद में विद्रोह का अपना नेतृत्व जो है प्रदान किया। ये अंग्रेजों के सबसे कट्टर दुश्मन थे। वह तमिलनाडु में अर्काट के रहने वाले थे। वह फैजाबाद में आकर बस गए थे और उन्होंने भारत के विभिन्न धर्मानु धर्मानुयायियों का आह्वान करते हुए कहा, सारे लोग काफिर अंग्रेजों के विरुद्ध खड़े हो जाएं और उन्हें भारत से बाहर खदेड़ दें। इनके बारे में अंग्रेजों ने कहा कि अदम्य साहस के गुणों से परिपूर्ण और दृढ़ संकल्प वाले व्यक्ति तथा विद्रोहियों में सर्वोत्तम सैनिक है। इनकी गिरफ्तारी के लिए ब्रिटिश सरकार ने पचास हजार रुपए का इनाम रखा था। उनचालीस नंबर है, अठारह के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? अठारह का जो विद्रोह है, किस उर्दू कवि ने इस विद्रोह को अपने आंखों देखा? तो गालिब ने। गालिब ने इस विद्रोह को आंखों देखा। फोर्टी नंबर है, निम्न में से कौन सा ईस्ट इंडिया कंपनी के सिपाहियों को विद्रोही बनाने का कारण नहीं था? बताइए, निम्न में से कौन सा ईस्ट इंडिया कंपनी के सिपाहियों को विद्रोही बनाने का कारण नहीं था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अधिकारियों की अक्षमता। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए, अगर बात करें तो अंग्रेजी अधिकारियों की अक्षमता ईस्ट इंडिया कंपनी के सिपाहियों को विद्रोही बनाने का कारण नहीं था। इन्हीं अधिकारियों की योग्यता के बल पर अंग्रेजी हुकूमत ने लगभग नब्बे वर्षों में पूरे भारत पर कब्जा कर लिया था। इसके अतिरिक्त अन्य सभी कारण सिपाहियों को विद्रोही बनाने में सहायक थे। इकतालीस है, निम्नलिखित वर्गों में से किसने अठारह के विद्रोह में भाग नहीं लिया? निम्नलिखित वर्गों में से किसने अठारह के विद्रोह में भाग नहीं लिया? तो इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। इसका सही जवाब हो जाएगा, देखिए किसने अठारह के विद्रोह में भाग नहीं लिया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार ये प्रश्न पूछे गए हैं, तो याद रखिएगा साहूकार और आपके जमींदार। साहूकार और जमींदार जो थे ये अठारह के विद्रोह में भाग नहीं लिए थे, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अठारह का विद्रोह बहुत बड़े पैमाने पे हुआ था, ये विद्रोह बहुत ज्यादा फैला और इसे जनता का व्यापक समर्थन भी प्राप्त हुआ। फिर भी पूरे देश को यह, या कह सकते हैं कि ये जो विद्रोह था पूरे देश को या भारतीय समाज के सभी अंगों या सभी वर्गों को अपनी लपेट में नहीं ले सका, या दक्षिणी भारत तथा पूर्वी और पश्चिमी भारत के अधिकांश भागों में नहीं फैल सका। भारतीय रजवाड़ों के अधिकांश शासक तथा बड़े जमींदार पक्के स्वार्थी और अंग्रेजों की शक्ति से जो है भयभीत थे और वे विद्रोह में शामिल नहीं हुए। इसके विपरीत ग्वालियर के सिंधिया, इंदौर के होलकर, हैदराबाद के निजाम, जोधपुर के राजा, भोपाल के नवाब, पटियाला, नाभा और जींद के सिख शासक, पंजाब के दूसरे सिख सरदार और कश्मीर के महाराजा तथा दूसरे अनेक सरदारों और बड़े जमींदारों ने विद्रोह को कुचलने में अंग्रेजों की सक्रिय सहायता की। गवर्नर जनरल कैनिंग ने बाद में टिप्पणी की कि इन शासकों ने तूफान के आगे बांध की तरह जो है काम किया, वरना यह तूफान एक ही लहर में हमें बहा ले जाता। व्यापारियों और शिक्षित व्यापारियों और शिक्षित वर्ग ने कलकत्ता और बंबई में सभाएं करके अंग्रेजों की सहायता के लिए प्रार्थना की। ठीक है, उच्च तथा मध्य वर्ग के अधिकांश लोग विद्रोहियों के आलोचक थे। विद्रोह में शामिल अवध के बहुत से तालुकदार यानी बड़े जमींदारों ने अंग्रेजों से यह आश्वासन पाकर उनकी जागीरें वापस दे दी या दे दी जाएंगी, विद्रोह से किनारा कर लिया। तो आश्वासन के मतलब कि आधार पर अंग्रेजों अंग्रेजों ने उन्हें आश्वासन दिया था कि उनकी जो जागीरें हैं उनको सौंप दी जाएगी, इसीलिए ये लोग जो थे बड़े जमींदार जो थे ये विद्रोह से अपने आप को किनारा कर लिए। ग्रामीण जनता के हमलों का निशाना सूदखोर थे, इसीलिए वे स्वाभाविक तौर पर विद्रोह के शत्रु हो गए थे। आधुनिक शिक्षा प्राप्त आधुनिक शिक्षा प्राप्त भारतीयों ने भी विद्रोह का समर्थन नहीं दिया, यानी जो शिक्षित थे, मॉडर्न education से जो सुशोभित थे, इन्होंने भी विद्रोह को जो है कुचलने में अपना साथ नहीं दिया, मतलब कि विद्रोह को भड़काने में, कुचलने अंदर अंग्रेजों को हटाने में, भगाने में साथ नहीं दिया। शिक्षित भारतीय देश का पिछड़ापन समाप्त करना चाहते थे। उनके मन में यह गलत विश्वास भरा था कि अंग्रेज आधुनिकीकरण के ये काम पूरा करने में उनकी सहायता करेंगे। 42 है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, इसमें चार कथन दिए गए हैं, आपको बताना है चार कथन में से कौन सा कथन सत्य है। इसका सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। कमेंट कीजिए और बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। क्या ऑप्शन ए में दिया गया है? अठारह में, याद रखिए अठारह में अगर बात करें तो दरभंगा, डुमरांव और हटवा के महाराजा महाराजाओं और उनके साथी जमींदारों ने आदमी, आदमी और पैसों से अंग्रेजों की मदद की। तो ऑप्शन ए जो कथन है बिल्कुल सही कथन है।
इसके बारे में देख लेते हैं। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में बिहार के कुछ प्रमुख जमींदारों ने अंग्रेजों की धन और जन दोनों से, धन से और आदमी से दोनों से बड़ी सहायता की थी। अंग्रेजों को इस प्रकार की मदद पहुंचाने वाले जमींदारों में दरभंगा, डुमराव और हटवा के जमींदार शामिल थे। इसके बाद 43 है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से बिहार का कौन सा भाग अप्रभावित रहा? बताइए। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से जो भाग, मतलब कि बिहार का वह कौन सा भाग था, वो बिहार का वह कौन सा हिस्सा था जो अप्रभावित रहा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा केवल, अगर बात करें तो इस ऑप्शन में जो दिया गया है केवल, बताइए, केवल मुंगेर, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बिहार में आरा, दानापुर, पटना, मुजफ्फरपुर, शाहाबाद विद्रोह के प्रमुख केंद्र थे। पटना में पीर अली ने विद्रोहियों का नेतृत्व किया था। ग्रामीण जनता के बीच अंग्रेजी हुकूमत के विरुद्ध जो विद्रोही काम कर रहे थे, उन्होंने विद्रोही सिपाहियों का समर्थन किया। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में प्रश्न संख्या 44 से जो है आगे बढ़ेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।